नमस्ते बच्चों, मैं जयश्री, हिंदी अध्यापिका, आप सबको Shri Gokulam public school Guruvayur online class के लिए स्वागत करती हूँ।
पाठ आठ, लेसन एट, बिना कही बात। अगले दिन मंत्री उनको दूसरी दिशा में ले गया, किंतु दूसरी दिशा में भी वही दृश्य था। The next day the minister took him in another direction, but there was the same scene in the other direction. दाना बिखरा पड़ा था, कबूतर दाना चुग रहे थे, कुछ कबूतर मरे पड़े थे। The grain was scattered, the pigeons were pecking grains, some pigeons were dead. राजा ने मंत्री से पूछा तो उसे फिर वही उत्तर दिया, शिकारी पक्षियों ने उन्हें भी मार डाला है। When the king asked, the minister gave the same answer. Predatory birds have also killed these. तो कबूतर भागते क्यों नहीं? So why don't the pigeons run away? वे इसलिए नहीं भागते हैं क्योंकि वे सब आलसी हो गए हैं। उन्हें मुफ्त में दाना जो मिलने लगा है, वे दाना खाने आते हैं और शिकारी पक्षी उन्हें आसानी से मार डालते हैं। They do not run away because they have all become lazy. They are getting free grain. They come to eat grains. The predatory birds come and kill them easily. मंत्री ने राजा को समझाया। राजा की आंखें खुल गई। The minister explained to the king. The king's eyes opened. शाम को उन्होंने मंत्री को बुलवाया, कहा, नगर के सारे मुफ्त भोजनालय बंद करवा दो, जो मेहनत करे वे ही खाए। लोग निकम्मे होते जा रहे हैं। और हाँ, एक बात और, मैं अब शत्रु के सेना मांगने पर सोना नहीं दूंगा, सिर्फ लड़ूंगा। जाओ, सेना को मजबूत बनाओ।
In the evening, he called the minister and said, Close all the free restaurants. Only those who work hard should eat it. People are became lazy. And yes, one more thing. I will no longer give gold to the enemy. I will fight. Go strengthen the army. मंत्री राजा की बात सुनकर बहुत खुश हुआ। बोला, महाराज, मैं तो बहुत दिनों से यही बात कहना चाहता था, लेकिन आपके क्रोध के डर से चुप रहा। The minister was very happy to hear the king. Said, Maharaj, I wanted to tell you this for a long time, but for the fear of your anger, I kept quiet. यह सुनकर राजा हंस पड़े। बोले, तुम्हें मान गया, तुम बिना कहे भी अपनी बात खूब कहना जानते हो। The king laughed hearing this and said, I agreed without saying a word you have expressed all. Ram Janm Sharma. अभ्यास तीन, एक्सरसाइज नंबर थ्री। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आंसर दीज क्वेश्चंस. का राजा कंचन देव क्यों दुखी थे? Why was Raja Kanchan Dev unhappy? उत्तर, कंचनगढ़ में बहुत गरीबी और भूखमरी थी, इसलिए राजा कंचन देव दुखी थे। Raja Kanchan Dev was unhappy because there was poverty and hunger in Kanchangarh. घ कंचनगढ़ के लोग आलसी क्यों हो गए? Why did people in Kanchangarh became lazy? उत्तर, कंचनगढ़ के लोग आलसी हो गए थे क्योंकि उन्हें सब कुछ मुफ्त में मिलने लगा था। People in Kanchangarh became lazy because they got everything free of cost.
ग. मंत्री को क्या देखकर बहुत दुख हुआ? Why did the minister became very sad? उत्तर, राजा ने लोगों की बात मानकर पड़ोसी राजा को सोना दे दिया। मंत्री को यह देखकर बहुत दुख हुआ। The minister became very sad because the king agreed to the people and gave gold to the neighboring king. घ. मंत्री ने कबूतरों के मरने का क्या कारण बताया? What reason did the minister say for the death of pigeons? उत्तर, मंत्री ने बताया कि ये सारे कबूतर आलसी हो गए थे, इसलिए शिकारी पक्षियों के आने पर भी उड़कर जान नहीं बचा पाते थे। The minister said that the pigeons did not fly away when the predatory bird reached because of their laziness. Children, write and study these question answers.
बिना कही बात। एक रियासत थी, नाम था कंचनगढ़। कंचनगढ़ में बहुत गरीबी थी, चारों ओर भुखमरी थी। कंचनगढ़ के राजा कंचनदेव अपनी रियासत की ऐसी हालत को देखकर बहुत दुखी थे। उन्हें कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। एक दिन कंचनदेव राज्य की दशा से बहुत चिंतित बैठे थे। अचानक उनके पास एक साधु आए। राजा ने साधु को प्रणाम किया। प्रसन्न रहो बेटा। साधु ने राजा को आशीर्वाद दिया। कंचनदेव ने साधु को अपने राज्य के बारे में बताया। साधु मुस्कुराकर बोले, कंचनगढ़ सचमुच कंचनगढ़ है, इसके नीचे सोने की खान है। इतना कहकर साधु चले गए। राजा ने खुदाई करवाई, वहां सोने की खान निकली। राजा का खजाना सोने से भर गया। राजा ने अपने राज्य में जगह जगह मुफ्त भोजनालय बनवाए, दवाखाने खुलवाए, चरागाह बना दिए। अब वहां कोई दुखी न था, सब लोग खुश थे, किंतु वे आलसी हो गए थे। कोई भी काम नहीं करता था। उन्हें मुफ्त में जो सब कुछ मिलने लगा था। मंत्री ने राजा को बहुत समझाया, महाराज, लोग आलसी होते जा रहे हैं, उनको काम दिया जाए। पर राजा ने मंत्री की बात सुनकर टाल दी। कंचनगढ़ की समृद्धि और लोगों के आलसी होने की बात जानकर पड़ोसी राजा ने कंचनगढ़ पर चढ़ाई कर दी और मांग की, सोना दो या लड़ो।
कंचनगढ़ के आलसी लोगों ने राजा से कहा, बहुत सोना है, कुछ दे दीजिए, बेकार में खून क्यों बहाया जाए। राजा ने लोगों की बात मान ली और सोना दे दिया। यह देख मंत्री को बहुत दुख हुआ। एक दिन वह कंचन देव को नगर से पूर्व की ओर घुमाने ले गया। कंचन देव ने देखा, मैदान में दूर तक दाने बिखरे हैं। काफ़ी कबूतर वहाँ दाना चुग रहे हैं और थोड़ी दूरी पर कुछ कबूतर मरे पड़े हैं। राजा ने मरे हुए कबूतरों के बारे में मंत्री से पूछा। मंत्री ने बताया, महाराज, इन्हें शिकारी पक्षियों ने मारा है। शिकारी पक्षियों को यह मालूम है कि कबूतर दाना चुगने यहीं आते हैं। कंचन देव यह सुनकर परेशान हो गए। अगले दिन मंत्री उनको दूसरी दिशा में ले गया, किंतु दूसरी दिशा में भी वही दृश्य था। दाना बिखरा पड़ा था, कबूतर दाना चुग रहे थे, कुछ कबूतर मरे पड़े थे। राजा ने मंत्री से पूछा तो उसने फिर वही उत्तर दिया, शिकारी पक्षियों ने इन्हें भी मार डाला है। तो कबूतर भागते क्यों नहीं? वे इसलिए नहीं भागते हैं क्योंकि वे सब आलसी हो गए हैं। उन्हें मुफ़्त में दाना जो मिलने लगा है, वे दाना खाने आते हैं और शिकारी पक्षी उन्हें आसानी से मार डालते हैं। मंत्री ने राजा को समझाया। राजा की आँखें खुल गईं। शाम को उन्होंने मंत्री को बुलवाया। कहा, नगर के सारे मुफ़्त भोजनालय बंद करवा दो। जो मेहनत करें, वे ही खाएँ। लोग निकम्मे होते जा रहे हैं। और हाँ, एक बात और, मैं अब शत्रु के सोना मांगने पर सोना नहीं दूँगा, सिर्फ़ लड़ूँगा। जाओ, सेना को मज़बूत बनाओ। मंत्री राजा की बात सुनकर बहुत खुश हुआ। बोला, महाराज, मैं तो बहुत दिनों से यही बात कहना चाहता था, लेकिन आपके क्रोध के डर से चुप रहा। यह सुनकर राजा हंस पड़े। बोले, तुम्हें मान गया, तुम बिना कहे भी अपनी बात खूब कहना जानते हो। लेखक राम जन्म शर्मा।
Hope you all enjoy my class. One YouTube URL, notes and questions are attached with this video. Learn well and stay safe.